आप सभी को मैं है नमशकार, स्वागत है आपका Fit World Health Care में और आज हम जानेंगे अशोक के बारे में अशोक क्या होता है, अशोक कैसे इस्तमाल होता है, अशोक के सेवन के क्या-क्या फायदे होते हैं शोक को महिलाओं की सेह समंद समस्याओं के लिए फायदे मना जाता है लेकिन इसके पौश्टिक और उप्चारातमक गुड़ों के कारण बहुत सारी बिमारियों के लिए अशोक की चाल, पत्ते, फूल और बीच का इस्तमाल आशोक के रूप में किया जाता है शोक के पेड़का उपियोग रोगों से छुटकारा दिलाने के लिए हजारों सालों से होता आ रहा है ये मुख्य रूप से इस्तरी रोग और मुद्र रोगों में काफी फायदे मन्द है अशोक की चाल में टैनिन, केटिकाल, तेल, कीटोस्टरॉल, गलाइकोसाइड, सेपोनिन, केल्शियम और आईरन जैसे योगिक पाए जाते है तो अब हमने जाना अशोक क्या होता है अब हम जानेंगे अशोक के सेवन के क्या-क्या फायदे होते हैं अशोक के सेवन के फायदों की बात की जाए तो अशोक इस्तरी रोग में फायदे मन्द होता है एन्यमित मासिक चक्र, पीरियट्स के दोरान पेन होना पैलिविक मासपेशों में दर्द की समस्या, सक्रिय अंडों की कमी वा गर्ब धारन कर पाने में मुश्किल जैसी कई समस्याइं इस तरी रोग में शामिल होती है अशोक का सेवन कर आप इन सभी समस्याओं में फायदा पा सकते हैं अशोक पिरियट्स की समस्याँ में फायदा करता है, अशोक का प्रियोग महिलाओं में मासिक धरम संबंदी विकारों के इलाज में किया जाता है, ये गरबाशे की मासपेशियो और एंडोमेटरियम के इलिए एक टॉनिक के रूप में कार्य करता है आसिक धरम के समय बहुत अधिक खून आने की समस्या में अशोक की चाल का काड़ा बना कर प्रति दिन पीने से लाब होता है अशोक bleeding disorder में कारगर होता है, periods के दोरान bleeding disorder की समस्या हो जाती है, अशोक के काड़े का सेवन करने से इसमें भी फायदा होता है अशोक गरबाशे को मजबूत करता है, गरबाशे की कमजोरी hormones का एसंतूलन और पेड़ू का दर्द यानी pelvic pain जैसी समस्या होने पर भी अशोका रिष्ट का सेवन कर सकते हैं, इसको अशोक के अर्क से बनाया जाता है, इससे सभी समस्याओं में लाब होता है अशोक लिकोरिया की समस्या में लाबकारी होता है, लिकोरिया infection की वज़े से होता है और अशोक infection को खतम कर लिकोरिया में लाब करता है अशोक प्रदर की समस्या में गुणकारी होता है और तोचा के लिए अशोक अच्छा होता है अशोक का प्रियोग तोचा के रंग में सुधार करता है रक्त को शुद करता है और तोचा की ऐलर्जी को दूर करने में मदद करता है अशोक शेरीर से विशेले पदार्थों को नि लिवनोइट्स पाये जाते हैं, ये तोचा को जमा बनाये रखने, दाग दबो को हटाने और तोचा के रंग को साफ करने में मदद करते हैं, अशोक लूज वजाइना को ठीक करता है, लूज वजाइना की समस्या में अशोक का इस्तमाल भारी रूप से किया जाता है, अशोक रहत प्रदान करता है, रखत अतिसार की समस्या में अशोक परभावशाली होता है, और मुतर रोग में अशोक सुधार करता है, क्योंकि अशोक की तासीर ठंडी होती है, तो अब हमने जाना अशोक के सेवन के क्या-क्या फायदे होते हैं, अब हम जानेंगे अशोक का इस्त अशोक की चाल, फूल और पत्ते लें और उनको 200 ml पानी में डालकर अच्छे से उबा लें और उनका काड़ा बना लें जब काड़ा 100 ml रह जाए तो आप उनको चान कर उसका सेवन कर सकते हैं सुबा शाम अगर किसी को रक्त प्रदर, योनी से ऐसा मानिय खून निकलना, पेशाब से समंदि समस्या है तो अशोक की चाल का काड़ा बना कर दिन में दो बार सेवन करने से इन समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकता है शोक की चाल का चून और मिश्री को समान मातरा में पीस कर, तीन गिराम की मातरा में लेकर गाए के दूद के साथ सुबा शाम सेवन करने से लिकोरिया में लाब होता है अशोक की चाल, बबूल की चाल, गूगल की चाल, माजूफल और फिटकरी को समान मातरा में मिला कर पीस लें और 50 ग्राम चून को 400 एमल पानी में उबाल कर 100 एमल काड़ा तयार करें फिर इसे चान कर और ठंड़ करकर योनी को दोने से योनी शितलता कम होती है अशोक की चाल और इसके फूल को बराबर मातरा में लेकर 10 ग्राम मातरा को रातरी में एक गिलास पानी में भिगोकर रख दें और सुबा पानी चान कर पी लें इसी परकार सुबा का भिगोया हुआ शाम को पी लें, इससे पाइल्स की समस्या में शीगर लाब होता है अशोक के 3-4 ग्राम फूलों को जल में पीस कर पीने से रख तरती सार में फायदा होता है पेशाब सम्मंदिस समस्याओं में अशोक के बीच को पानी में पीस कर नियमी दो चमच पीने से पेशाब में रुकावट एवन अन्य समस्याओं में लाब होता है अशोक बजार में टेबलेट, कैपसूल, चून और लिक्विड के रूप में भी बहुत अराम से मिल जाता है आप उसका भी सेवन कर सकते हैं डोज आपको पैकिट पे और बोटल पे मिल जाएगी आप उसको फॉलो कर सकते हैं अशोक के सेवन के दोरान हमें कुछ चीजों का ध्यान रखना चाहिए प्रेंगनेंट लेडिस को अशोक का सेवन चिकिस्तक से परामश लेकर ही करना चाहिए और अशोक का सेवन बहुत अधिक मातरा में नहीं करना चाहिए अत्यादिक मात्रा में अशोक का सेवन करने से बीपी की समस्या हो सकती है अगर आपका कोई सवाल है इस वीडियो से रिलेटेड या फिर आप कोई सर्जेशन देना चाहते हैं कि आप अगली वीडियो आयूरवेट के किस टॉपिक पर चाहते हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमली के साथ और उन सभी के साथ जिनको आपको लगता है इस वीडियो से मदद हो सकती है ऐसी ही सेहत से सम्मंदित वीडियो देखने के लिए फिट वर्ड हेल्थ केर को सस्क्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि जब भी न्यू वीडियो अपलोड हो आपके पास नूटिफिकेशन आ जाए तो धन्यवाद मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में